और राइट दे प्रोग्राम फोर बी-सी डी एडेशन यूजिंग 8085 माइक्रो प्रोसेसर जो आप अपनी मोबाइल पर ही कर सकते हो यूजिं 8085 अल्टिमेट सिमुलेटर ठीक है कैसे इंस्टॉल करना है यह से मैंने अल्रीडी एक वीडियो में प्रोवाइट कर रखा है टेटोरियल फॉर 8085 अल्टिमेट सिमुलेटर यूजिंग चेक टैट वीडियो आपको यहां से क्लियर नहीं होता है तो यूजिंग चेक टैट प्रोग्राम ठीक है जब BCD addition करते हैं तो basically हमारे पास two numbers होते हैं suppose हमारे पास एक number A है और दूसरा number हमारा B है यह हमें addition perform करना है और यह जो हम addition perform करेंगे BCD में करेंगे ठीक है BCD means का जो हमारे numbers होंगे उनकी range क्या होती है 0 to 9 वो 9 से exceed नहीं करेगा और after submission if your sum is less than or equal to 9 तो that is valid BCD number but if sum or result is greater than 9 तो that is invalid result थीक है तो इस invalid result को हम correct करते हैं by adding 6 थीक है क्यों add करते हैं तो you can check in the video of BCD addition in digital electronics playlist तो वहां आपको वो मिल जाएगा थीक है यहां पर मैं आपको पूरा program explain करूंगी ठीक है तो start करते हैं suppose पहले मैं example ले लेते हूँ है हम आरे पास two numbers से हमने first number लिया suppose हमने first number लिया 5 4 इन second number लिया 6 5 ठीक है this is the number ठीक है अगर आप add करते हो 4 प्लस 5 क्या होगा 9 तो this is equal to 9 means this is valid number अब आप आप add करते हो 5 इन 6 को तो आपका जो processor है वो hex में number लिता है 5 प्लस 6 11 होता है और 11 को यह क्या लिखेगा b ठीक तो b is greater than 9 तो this is not valid number तो इसमें हम क्या add करेंगे 6 जब हम 6 add करेंगे तो b is 11 11 प्लस 6 क्या हुआ 17 और 17 को हम hex में क्या लिखते हैं 1 और 1 तो हमारा result क्या होगा 1 और 1 थीक means कि after addition of 54 54 प्लस हमने लिया था 6 5 हमारा जो result आएगा final वो होगा 11 9 थीक अब आपने यह 8 बिट का number लिया यह भी 8 बिट का number लिया पट आपका result जो आया 12 बिट का है तो 12 बिट तो हम लेते हैं 16 के means कि अगर आप numbers add करते हो तो हमारी carry आने के chances हैं तो हमें carry भी save करनी होगी तो याद रखना है कि first step होगा कि हमें numbers को लेना है then हमें उसे add करना है फिर check करना है clear first हम क्या लेंगे two numbers first step क्या होगी first step हमारी होगी कि हमें first number चाहिए second number चाहिए this is the first step second step क्या होगी हम numbers को add करेंगे third step क्या होगी कि अगर हमारा number greater than 9 है means कि invalid है तो हम उसे valid BCD में convert करेंगे valid BCD में convert करने पार there is a chances of carry तो हम check करेंगे कि carry flag is one or not अगर one होगी तो हम क्या करेंगे fifth step में हम save करेंगे result as well as carry means कि हम दोनों चीदों को save करेंगे तो these are the five steps जो हमें करने हैं तो let's start the program तो first हम लेते हैं suppose हमारा first number है 2500 में तो हमने लिखा LXI सबसे पहरें हम carry को भी लेके चलने हैं तो हम carry register ले लेते हैं MBI C,00 this C register को हमने use क्या carry के लिए initially carry के value क्या है 0 next step हमने first number लिया LXI H,2500 this is the address of first number first number को हमने move किया in accumulator ठीक है हमारा first number move कहां हो गया accumulator में next अब हमें second number चाहिए तो हम क्या लिखेंगे INX H ठीक है INX H ठीक है means कि HL pair की value में one का increment हो जाएगा now जब हमें two numbers मिल गए तो now हम add करेंगे add M ठीक है add जब M करेंगे तो जो भी accumulator का content होगा that will be added with the content of memory pointer क्या करेगा accumulator की value को memory pointer की value की साथ add करेगा and उसके बाद हम क्या check करेंगे हम उसका decimal adjust करेंगे यान रखना है just after add use होता है जब यह हो जाएगा तो अब हमें check करना है in fourth step की is there carry or not अगर carry नहीं होगी ठीक है तो हम क्या करेंगे अगर हम सबसे पहले check करेंगे JNC अगर carry नहीं आती है तब तो हम क्या करेंगे result को STA कहां store कर देंगे 2502 पर because 2500 पर मारा first number 01 पर second number 2502 पर हमने result को store कर दिया ठीक यह उस case में अगर carry नहीं आती है अगर carry आ जाती है तो हमें carry की value को increment करना पड़ेगा means कि जो carry c में थी उसको हम increment देंगे increment देने के बाद हम STA करेंगे ठीक है और STA के बाद हम क्या करेंगे यहां पर हम carry को move कराएंगे in accumulator तो हमारा A,C आएगा और उसके बाद हम carry को भी save करेंगे at next location 2503 and now this is the last line to stop the program ठीक मैं एक बार explain कर देती हूँ और ठीक है जैसे suppose अगर यह हमारी first line होगी तो इस case में हमारी carry की value क्या हो गई 0 ठीक this is the initial this is the address of first number ठीक जो हमने क्या दिया था 5 4 ठीक है ठीक है this is the first number ठीक तो यह line इसकी हो गई now what is the next line next line आपसे क्या कह रही है means कि this line यह क्या कह रही है जो आपका 2500 का data था उसको move करो in accumulator means कि now what is the value in accumulator that is first number 54 ठीक अब INXH क्या करेगा INXH जैसे ही execute होगा actual pair की value जो पहले 2500 थी after this instruction वो अब change होके क्या हो चाहेगी 2501 ठीक now what is the next line next line क्या कह रही है add m add m क्या करेगा content of accumulator को add करेगा with the content of memory pointer और जो result आया उसको accumulator में feed करेगा accumulator में हमने first number डाला था 54 और m means की हमें 2501 का जो नमबर है means की 32 नहीं 65 65 इन दोनों को add करेगा इन दोनों को add करने के बाद result आएगा b9 यह जा कर कहां store होगा in accumulator यह मैं एक एक verify आपको कराऊंगी ठीक है जब addition हो गया तो number में भी greater than 9 हो सकता है तो हम क्या करेंगे decimal adjust करेंगे by using baa ठीक है तो this is used for decimal adjust इसके बाद अगर carry आती है ठीक है अगर carry नहीं आती है तो jnc से सीधे हम जम करेंगे store the result ठीक है ठीक है उसके बाद हमने accumulator की value को store किया at 2502 that will be the result and जो यह carry c register में थी उसको accumulator में load किया और then carry को store किया at 2503 ठीक है means कि हमारा जो final result आएगा उसकी values कैसे होंगी हमारा carry की value 01 यहां store होगी और जो हमने summation perform किया था उसका result कहां होगा यहां पर होगा तो हम values को रखके फीटर के चेक करते हैं ठीक है करना है अगर this condition is true or not true ठीक है तो start करते हैं addressing ठीक सपोज हमने program को load करना है at location 2000 तो जो हमारा move instruction MBI होगा यह हम 2000 पर देंगे this is a 2 byte instruction तो LXI हमारा कहां अकर होगा at 2002 ठीक है now move is a 1 byte instruction तो INX का address क्या होगा 2006 ठीक है INX is a 1 byte instruction तो add हमारा कहां होगा 2007 ठीक है now add is a 1 byte instruction तो DAA कहां हमारा करोगा at 2008 ठीक है तो याद रखना है 2008 पर हमारा DA है ठीक है तो उसके आगे फर्दर में बताती हूँ हमारी चो DA के instruction location आई वो 2008 आई this is a 1 byte instruction तो JNC जो हमारा अकर होगा वो हमारा 2009 पर होगा JNC is a 3 byte instruction तो यह 9 लेगा 9 के बाद 9 के बाद यह A and B यह location लेगा तो INRC जो होगा that will be occur at 2000 C ठीक है and INR is a 1 byte instruction तो STA का जो address होगा वो क्या होगा 2000 D तो हमें यही address mention करना है JNC के front में तो हमारा क्या address है 2000 D तो इसको हम put कर देते हैं तो जह हम यहाँ type करेंगे program को तो हम लिखेंगे 200 D ठीक है this is the complete program now ठीक है अब हम इसको load करेंगे हमने program लिखना शुरू किया था 2000 से तो हमें वही लिखना है अब हम change नहीं कर सकते जो हमने calculation की उसको change नहीं कर सकते फिर हमने इसको load कर दिया ठीक है जब हमारा program load हो गया तो अब हम यहाँ पे check करना शुरू करते हैं one by one values ठीक है step by step बट उससे पहले हम values load कर देते हैं हमारा first number two five zero zero पर first number हमने क्या लिया था हमने first number was 54 and second number जो तो हमने लिया था that is 65 ठीक है तो अब हम इसको run करते है step by step यलो पर हमने push क्या ठीक है first step चेक करते है ठीक है first step क्या थी c में register mbi c mbi c c की value क्यानी है 00 आप चेक करो in register c हमने क्या load क्या 00 ठीक now next step next step में हमने क्या use किया था lxi lxi 2500 आप चेक करो h में 25 है l में 2500 है ठीक है h की value 25 l की value 00 now what is the next step next step is m,a means कि इस case में क्या होगा जो हमारा first number means कि 2500 पर जो हमने first number 54 लोड किया था वो कहा move हो जाएगा in accumulator तो you can check यह हो गई हमारी value accumulator में 54 ठीक है now next step next step में हमने क्या किया हमने आये next hl किया means कि जो hl pair में value 2500 थी now new value will be 2501 चेक करते है h की value 25 l की value 01 because this is stored in h और यह आपका कहाँ लोड होगा in m थी now what is the next step next step हमने किया add m add m का means हुआ हमने जो accumulator में content 54 था उसके साथ हमने दूसरे number means कि जो 2501 पर data था उसको add किया और इस पर हमने लोड किया था 65 तो हमने add किया 65 को इसका जो result आएगा means कि 549 56 11 11 को लिखते हैं b यह हमारा कहाँ लोड हो जाएगा in accumulator तो you can check here a की value क्या है b9 ठीक है now next step दिखते है next step next now what is the function of da ठीक है और 17 को हम क्या लिखते है x में 11 ठीक है तो यह this number यह जो आपका 8 bit का number है यह तो store हो जाएगा in accumulator और यह क्या करेगा carry flag की value को one करेगा ठीक है तो आप चेक करो accumulator में क्या है 19 और यहां पर देखो आप c को इसने highlight किया है c की value क्या शोगी है जीरो बंटेक है तो हमारा डन हो गया कि हमारी carry flag हाई हो गई कि carry flag हाई हो गई तब हमारी next instruction क्या है हमने चक किया था jnc jnc के सामने जो address था हम वहाँ जम करते तो आप वहाँ जब चुम करा हमने तो वह क्या करेगा increment करेगा increment करेगा किसमे c की value c की value initially क्या थी हमारी c की value हमारी initially 00 थी after this instruction वह हो गई हमारी 01 you can check here ठीक है now what is the next instruction next instruction है sda 2502 means की यह क्या करेगा जो value 19 थी इसको store करेगा 2502 पर तो इसको हम check करेंगे अभी पीछे जाकर ठीक है कि इस location पे हमारा number होना चाहिए 19 ठीक है चलो चेक करते हैं तो you can check here कि यह आपका जो number है this one this one ठीक है यह हमारा 2502 है और इस पर value क्या store होगे accumulator का content ठीक है now what is the next step next step हमने check किया इसने क्या किया इसने move किया इसने c की value को move किया accumulator में you can see here कि c में भी 01 है और accumulator में भी 01 है ठीक what is the next step next step आपका क्या है कि हमारा जो भी accumulator का content है accumulator का content means कि 01 को यह कहां store करेगा 2503 पर चेक करते हैं यहां पर चेक किया this is the location यह 2503 और what is the content 01 तो done ठीक है and last this is halt means कि stop the execution this is the complete program still you have any doubt please write down in comment section thank you